नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे पोधे के बारे में बताएंगे जिसका प्रियोग करके आप अपने शरीर की तमाम बिमारियों को दूर कर पाएंगे दोस्तों वैसे तो पेड़ पोधे सभी को अच्छे लगते हैं जैसे कि तुलसी, गिलोए, नीम जैसे पोधे ऐसे होते हैं जो आपकी शरीर की अनेक बिमारियों को दूर कर देते हैं ऐसे ही पोधे के बारे में हम आपको बताएंगे दोस्तों जिस पोधे की आज हम बात कर रहे हैं वो है पत्थर चट्टा का पोधा आप में से तमाम लो हम पेड़ पोधे हैं जिने हम अपने घर के आसपास जरूर देखते हैं और उन्हें निहारते भी हैं लेकिन उनकी खुबियों को नहीं जानते दोसों ऐसे पोधों में पत्थर चट्टा भी एक ऐसा पोधा है जिसके प्रियोग करने से आपके शरीर की अनेक बिमारिया ठीक ह जाती हैं दोस्तों पत्थर चट्टा में काफी ओश्दिय गुण पाये जाते हैं और इसका प्रियोग कई तरह की बिमारियों की दवा बनाने में भी किया जाता है पत्थर चट्टा के इलावा इसे एर प्लांट भी कहा जाता है लाइफ प्लांट भी इसका नाम है और मैज स्वाद में खट्टी और नमकीन होती हैं बस आपने इस पोधे की एक पत्ती का ही सेवन करना है यदि आप इस पोधे की एक पत्ती का भी सेवन कर लेते हैं तो दोसों आपके शरीर की आनेक बिमारियां सही हो जाती हैं जैसे कि यदि आपको पत्री बनती हैं किड्नी में पत् पत्री होने पर दोस्तों आपने इसके एक पत्ते का सेवन करना है सुबह खाली पेट इसका एक पत्ता ही आपकी पत्तरी को तोड़ तोड़ कर बाहा निकाल देगा मुत्रमार के द्वारा दोस्तों इसका आपने 15 दिन सेवन करना है तो आपकी जो पत्तरी है वो निकल कर बाह सकते हैं तो आपका घाव बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों जीन लोगों को BP की समस्या है हाई blood pressure रहता है तो उसको control करने के लिए आप पत्थर चट्टा का एक पत्ता हर रोज खाएं आपको 15 दिन में असर दिखाए देगा आप इसका प्रियोग मुत्र विकारों को सही करने के लिए भी कर सकते हैं दोस्तों जीन लोगों को फोडो का इलाज करना है वो पत्थर चट्टा का प्रियोग कर सकते हैं ये diabetes को भी control करने का काम करता है सिर में दर्ध है आपको सिर दर्ध को सही करना है तब आप इस पत्ते का लेप त्यार कर सकते हैं एक पत्ते का लेप बहुत है आपके सिर दर्ध को सही करने के लिए बस सिर दर्ध में आपने क्या करना है इस पत्ते का लेब बना कर सिर पर लगाना है तो आपको जो सिर का दर्ध है वो बिल्कुल सही हो जाएगा आखों के लिए बहुत ही लाबकारी है दोस्तों यदि आप इसके एक पत्ते का सेवन हर रोज करते हैं तो आपकी आखों की कमजोरी दूर हो ज जाएगी आँखों से कम दिखाई देता है आँखों की रोशनी कम है तो आप इसके पत्ते का हर रोज सेवन करें खुनी दस्त में भी आपको रहा दिलाता है किड्नी को भी ये बहुत ही हेल्दी बना देता है दोस्तों जिन लोगों को दिल की बिमारी है हार्ट अटक आने का वो लोग भी इसका सेवन हर रोज कर सकते हैं कॉलेस्टोल जिनका बड़ा हुआ है कॉलेस्टोल को कंट्रोल करने के लिए आप इसके पत्ते का हर रोज सेवन करें दोस्तों जिन लोगों का मोटापा बढ़ गया है मोटापे को कंट्रोल करने के लिए भी आप इसके एक पत दूर हो जाएंगी जिन लोगों को जोडों का दर्द रहता है कमर में दर्द रहता है या टांगों में दर्द रहता है गुटनों में दर्द रहता है वो लोग भी इसका प्रियोग कर सकते हैं दोस्तों कमर में दर्द के लिए आपने क्या करना है इसका एक पत्ता लेना है उस उस पे सरसों का तेल लगाएं और उस पते को अपनी कमर पर बांद लें तो ये सारा दर्द आपका खीच लेगा तो इस तरीके से दर्द में आपने इसका प्रियोग करना है यानि जहां कहीं भी आपको बेन है घुटनों में दर्द है टांगों में दर्द है या कमर में दर्द नहीं होगा, कमर में दर्द नहीं होगा, तो सारे दर्दों से आपको निजात मिल जाएगी, दोस्तों यदि आप इस पत्ते का सेवन करते हैं, तो आप हश्ट पुष्ट जियेंगे, 90 साल तक आप हश्ट पुष्ट जियेंगे, आपको कोई भी बिमारी नहीं होगी, क गिलास आपने गुनगुना पानी पी लेना है या फिर इसका काड़ा बना कर आप सेवन कर सकते हैं दोनों तरीकों से आप सेवन कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको भी ये सारी समस्याई हैं तो आपने एक पत्ता इसका हर रोज खाना है चबा चबा कर सुबह खाली पेट इसके इस तरह प्रियोग करने से आपके तमाम बिमारियां दूर हो जाएंगी। तो दोस्तो यदि आपको भी ये सारी समस्याइं हैं, तो अपनी समस्याओं को ठीक करने के लिए आप भी इसके पत्ते का सेवन शुरू करें और अपने लिए फायदा उठाएं। तो दोस्तो वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकन है उसे भी दबा दे ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटि मिलती रहे धन्यवाद दोसों